नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे यहाँ पर BA Bsc सेकेंड ईयर वालों के लिए मिलिट्री स्टडीज का यहाँ पर फर्स्ट पेपर हो जाता है और अपना जो सेकंड पेपर है वो कैसा रहने वाला है भाई, आगरा यूनिवर्सिटी वालों के लिए वो रहने वाला है MCQ, ठीक है। तो इसके MCQ डाउनलोड करने के लिए कहाँ जाना पड़ेगा, आपको जाना पड़ेगा हमारे नोट्सों की ओर। तो आपको नोट्स मिल जाएंगे कहाँ पर, डिस्क्रिप्शन में। नोट्स कहाँ मिलने वाले हैं भाई, डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे, वहां पर आप डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हैं। और थ्योरी बेस भी आपको कहाँ मिलेंगे, डिस्क्रिप्शन में आपको नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स एक महत्वपूर्ण सूचना इसमें बता दूं आपको, कोई भी एग्जाम होगा BA का तो उसमें हेडिंग पर ज्यादा फोकस देना पड़ता है, ठीक है। थ्योरी एक बार पढ़कर उसके बाद हेडिंग पर ज्यादा फोकस दीजिएगा, समय कम है, ठीक है। तो बढ़ते हैं फटाफट क्वेश्चनों की ओर। हेडिंग ज्यादातर एग्जाम में लिख के, ज्यादातर अपनी आंसर शीट में लिखकर आना है, ठीक है। बढ़ते हैं फटाफट क्वेश्चनों की ओर। तो आंसर कॉपी होती है। तो बात करते हैं राष्ट्रीय सुरक्षा, है ना, नेशनल सिक्योरिटी। तो यहाँ पर फर्स्ट question के बढ़ते हैं, कौन कौन से क्वेश्चन हमारे एग्जाम में बहुत ही इंपॉर्टेंट question हो जाते हैं। बस इतने ही क्वेश्चन आपको कवर करना है, हंड्रेड परसेंट यहीं से आपका कवर हो जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट question को देखिएगा, राष्ट्रीय शक्ति प्रभावित करने वाले तत्व, राष्ट्रीय शक्ति को प्रभावित करने वाले तत्व कौन कौन से हैं, जनसंख्या, औद्योगिक क्षमता जो हो जाती है और सैनिक क्षमता के बारे में आपको यहां पर बताना है, ठीक है। नेक्स्ट question की बात करते हैं, राष्ट्रीय सुरक्षा का अर्थ, राष्ट्रीय सुरक्षा का अर्थ क्या होता है। भारत चीन सीमा विवाद जो उन्नीस सौ बासठ में युद्ध हुआ था, ठीक है, इससे प्राप्त और इससे इसके जो युद्ध की सफल युद्ध की असफलताएं तथा इससे प्राप्त कुछ शिक्षाएं जो होते हैं उनके बारे में आपको डिटेल में लिखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ पैंसठ प्राप्त शिक्षा के बारे में आपको बताना है कि जो भारत और पाकिस्तान का युद्ध हुआ था उन्नीस सौ पैंसठ, इसमें क्या हमारी कूटनीतियां थीं, ठीक है, उसके बारे में डिटेल में हेडिंग डालकर आपको लिखना है, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट question दे रखा है तुम्हारा, भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ इकहत्तर के कारण के नौसेना की भूमिका, आपको पाकिस्तान की भू राजनीतिक प्रकृति के बारे में भी आपको यहाँ पर बताना है, मगर नौसेना का आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कारगिल संकट जो आया था उन्नीस सौ उन्नीस के कारण, ठीक है, इसके बाद की स्थिति के बारे में बताना है, ठीक है। इसके विजय के क्या एक प्रकार से इसका ऑपरेशन क्या था, हेडिंग डाल डाल कर लिखना है ना, बहुत ही अच्छे प्रकार से लिखना है, हेडिंग ज्यादातर इस्तेमाल कीजिएगा एग्जाम में, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट question कह रहा है भारत की सीमा समस्या क्या क्या है, ठीक है, कौन कौन सी सीमा है, कितने किलोमीटर ये है, कितने किलोमीटर समुद्र है, कितने किलोमीटर थलवाली हो जाती है ना, तो इस प्रकार सारा के सारा देखना है। बात करते हैं आश्चर्य युद्ध का सबसे अधिक घातक तत्व है, तो इसके बारे में भी आपको देख लेना है। बात करते हैं नेक्स्ट देखा है तुम्हारा आक्रमणात्मक आक्रमण हाँ आक्रमणात्मक आक्रमणात्मक कार्यवाही जो होती है उसके बारे में बताना है, और इसके लक्ष्य का चुनाव और उस पर स्थित रहना, कथन की विवेचना भी आपको करना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, युद्ध कर्म की प्रकृति, युद्ध जो है वो कर्म की प्रकृति है, मनोवैज्ञानिक युद्ध सुरक्षा और इसके सिद्धांत के बारे में भी आपको बताना है डिटेल में। नेक्स्ट बढ़ते हैं, युद्ध में आर्थिक तत्व, युद्ध के जो आर्थिक तत्व होते हैं उसके बारे में देखना है। उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस में भारत पाक युद्ध के बारे में भी आपको डिटेल में व्याख्या करना है और हेडिंग पर ज्यादा फोकस देना है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है तुम्हारा भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, उसके बारे में और शिमला समझौता उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था, किस किस के बीच हुआ था, इसके बारे में डिटेल में समझाना है हेडिंग के अनुसार, ठीक है। बात करते हैं ऑपरेशन विजय जो कारगिल वाला था उसके बारे में यहाँ पर डिटेल में लिखना था। तो बस इतने ही क्वेश्चन आपके दे रखे हैं, ठीक है, ज्यादा क्वेश्चन नहीं है। इनका क्या करना है, एक बार तो थ्योरी बेस बहुत ही अच्छी प्रकार से पढ़ना है, उसके बाद इनकी हेडिंग को क्या करना, अंडरलाइन करके अच्छी प्रकार से हेडिंगों को याद कर लेना है, ठीक है। बस हेडिंग इंपॉर्टेंट होना चाहिए। जो कॉपी चेकर होता है वो हेडिंग को चेक करता है, यानी कि थ्योरी को चेक करता है, ठीक है। तो आपको ध्यान से हेडिंग को फोकस देना है और हेडिंग ज़्यादा से ज़्यादा लिख कर आना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मेरा मानना है कि आप अच्छे प्रकार से कॉपी को लिख के आएंगे। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।